नमस्कार, PKV maths यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो चलिए आज हम आपको NIOS DELED से जुड़ी हुई बहुत ही बड़ी अप टू डेट लेकर आए हैं। तो चलिए बता दें कि आज का दैनिक भास्कर पेपर सीतामढ़ी के पेज में दिया गया है कि आचार संहिता लागू होने से पहले भर्ती की तैयारी, मई तक प्राथमिक और हाई स्कूलों में नियुक्त होंगे एक लाख शिक्षक। जो वर्तमान में बहाली प्रक्रिया चल रही है वह जो NIOS DELED को जब पटना हाई कोर्ट मान्य किया है तो उस पर रोक लगी हुई है। सरकार डबल बेंच की तैयारी में है। तो देखते हैं आज के दैनिक भास्कर पेपर में क्या दिया गया है, पूरी डिटेल हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। यानी आचार संहिता लागू होने से पहले भर्ती की तैयारी, मई तक प्राथमिक और हाई स्कूलों में नियुक्त होंगे एक लाख शिक्षक। राज्य में लगभग राज्य में लगभग एक लाख शिक्षकों की नियुक्ति मई के अंत तक होगी। सरकार ने बिहार विधानसभा चुनाव के लिए आचार संहिता लागू होने के पहले बहाली प्रक्रिया पूरी करने का लक्ष्य रखा है। प्रारंभिक स्कूलों की कक्षा एक से आठ तक नब्बे हज़ार सात सौ तिरसठ शिक्षकों की बहाली होनी है, जबकि हाई स्कूलों में लगभग पैंतीस हज़ार शिक्षकों की बहाली होने हैं। हाई स्कूलों में हाई स्कूलों में वर्तमान में छठे चरण के तहत लगभग दस हज़ार शिक्षक बहाल होंगे। शिक्षा विभाग का लक्ष्य है कि पंचायत से लेकर नगर निगम तक विभिन्न नियोजन इकाइयों के माध्यम से बहाली प्रक्रिया हर हाल में मई तक पूरी कर लिया जाए। NIOS से 18 माह का DELED कोर्स करने वाले अभ्यर्थी को प्रारंभिक शिक्षक बहाली में शामिल करने के पटना हाई कोर्ट के आदेश के कारण फिलहाल सरकार ने बहाली पर रोक लगा रखी है। हाई स्कूलों में शिक्षकों पर हाई सॉरी हाई स्कूलों में शिक्षक पद पर चयनित अभ्यर्थियों की सभी नियोजन इकाइयों से अप्रैल के अंत तक नियोजन पत्र मिल जाएगा। 18 माह का DELED प्रशिक्षित को भी बहाली में शामिल करने के लिए हाईकोर्ट के फैसले पर सरकार एलपीए दायर करने की तैयारी में है। तो चलिए हम आगे आपको फिर दिखाते हैं। कहा जाता है कि सरकार एलपीए की तैयारी में यानी डबल बेंच में जाने की तैयारी में है। कहता मेधा सूची भी तैयार। प्रारंभिक स्कूल में शिक्षक बहाली के लिए अधिकांश नियोजन इकाइयों में मेधा सूची तैयार हो चुकी है। पहले 31 मार्च तक ही सभी चयनित अभ्यर्थियों को नियोजन पत्र देने का शेड्यूल जारी किया गया था। एक से पाँच तक की कक्षा के लिए तिरसठ हज़ार नौ सौ इक्यावन शिक्षक और कक्षा छः से आठ के लिए छब्बीस हज़ार आठ सौ ग्यारह शिक्षकों का नियोजन होना है। प्राथमिक शिक्षा के निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह के अनुसार हाई कोर्ट में एलपीए दायर करने के बाद नियोजन प्रक्रिया जल्द पूरा करने का लक्ष्य है। यानी सरकार चाह रही है कि जल्द से जल्द हाई कोर्ट में डबल बेंच में यानी जाएंगे और एलपीए दायर करेंगे, साथ ही यह बहाली प्रक्रिया को तेजी में गुजार लेंगे। तो चलिए देखते हैं फिर आगे क्या है खबर।
दरभंगा में सबसे अधिक सीट खाली, दरभंगा में सबसे अधिक रिक्ति है आठ हज़ार दो सौ चौवालीस, शिवहर में सबसे कम तीन सौ सैंतीस पद। एनसीईटी ने शिक्षा विभाग से कहा था कि शिक्षक बहाली के लिए अभ्यर्थी की न्यूनतम दो साल का DElEd प्रशिक्षित होना अनिवार्य है। एनसीईटी का हवाला देते हुए शिक्षा विभाग का सभी शिक्षा विभाग सभी जिला के डीईओ, डीपीओ सहित नियोजन इकाइयों को पत्र भेजा था कि 18 माह का DElEd कोर्स करने वाले शिक्षक को शामिल न करे। इसलिए 18 माह के DElEd वाले DElEd वालों की बहाली प्रक्रिया में शामिल नहीं किया गया था। तो चलिए आज के दैनिक भास्कर में यह खबर निकल कर आई है। यानी कहने का मतलब है अब महा आंदोलन की तैयारी करनी होगी, क्योंकि सरकार डबल बेंच में जा रही है, जिससे N I S D वालों के लिए बहुत ही बुरी खबर है। तो प्लीज़ आप लोग इस आंदोलन को काफ़ी तेज़ करें और सब एक साथ मिलकर करें। चलिए इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, फिर कोई अप टू डेट आएगी, कोई जानकारी आएगी तो मैं आपको बताता रहूँगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आने वाले घंटे का बटन जरूर दबाएं। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। Thanks for watching video. Video देखने के लिए धन्यवाद।